Hello student, RCI education BANSUR की ऑनलाइन क्लासेज में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम अध्ययन करेंगे आनुवंशिक अभियांत्रिकी के साधन, टूल्स ऑफ जेनेटिक इंजीनियरिंग। आनुवंशिक अभियांत्रिकी के साधन निम्न हैं। नंबर एक, प्रतिबंध एंजाइम, जिसे रेस्ट्रिक्शन एंजाइम भी बोलते हैं। नंबर दो, वाहक वेक्टर। नंबर तीन, डीएनए लाइगेज। नंबर चार, डीएनए पॉलीमरेज। सबसे पहले हम अध्ययन करेंगे प्रतिबंध एंजाइम, जिसे रेस्ट्रिक्शन एंजाइम भी बोलते हैं। प्रतिबंध एंजाइम को आणविक कैंचियां या रासायनिक चाकू के नाम से जाना जाता है। इसे आणविक कैंचियां या रासायनिक चाकू के नाम से जानते हैं। बोर्ड एग्जाम में भी पूछा गया था, आणविक कैंचियां या रासायनिक चाकू के नाम से किसे जाना जाता है, तो आंसर होगा प्रतिबंध एंजाइम। ये केवल द्विसूत्री डीएनए पर ही कार्य करते हैं। ये भी आपको ध्यान रखना है कि ये केवल द्विसूत्री डीएनए पर ही कार्य करते हैं। सन उन्नीस सौ तिरसठ में दो प्रतिबंधन एंजाइम, प्रतिबंध या प्रतिबंधन एंजाइम पृथक किए गए। ये एंजाइम ई कोलाई में जीवाणु भोजी की वृद्धि को रोकते हैं। इनमें से एक एंजाइम डीएनए से मिथाइल समूह को जोड़ता है तथा दूसरा एंजाइम डीएनए को काटता है, जो अगले पेज के ऊपर आपको दिखाता हूं। देखिए, दो प्रतिबंध एंजाइम में से एक एंजाइम डीएनए से मिथाइल समूह को जोड़ता है तथा दूसरा डीएनए को काटता है। उस काटने वाले को प्रतिबंध एंडोन्यूक्लिएज कहा गया, प्रतिबंध एंडोन्यूक्लिएज कहा गया। हिंड सेकंड, देखिए हिंड सेकंड एक प्रतिबंध एंजाइम है, क्योंकि किसी भी प्रतिबंधन एंजाइम का नामकरण किया जाता है तो प्रथम अक्षर वंश होता है, जिससे उसको पृथक किया जाता है। यह हमेशा बड़े अक्षरों में लिखा जाता है। इसके बाद में दो अक्षर उस वंश की जाति के होते हैं जो छोटे अक्षरों में लिखे जाते हैं, जैसे हिंड, यहाँ पे एच आई एन यानी हीमोफिलस इन्फ्लुएंजी से पृथक किया गया था। आपको तो याद रखना है, हिंड सेकंड प्रथम प्रतिबंधन एंडोन्यूक्लिएज एंजाइम है। यह डीएनए को ऐसे विशिष्ट स्थलों से काटता है जहां छह क्षारक युग्मों का विशेष अनुक्रम होता है। न्यूक्लिएज एंजाइम के दो प्रकार हैं, एक्सोन्यूक्लिएज, एंडोन्यूक्लिएज। नाम से मालूम है, एक्सो, एक्सो यानी बाहर की ओर, एंडो यानी अंदर की ओर। एक्सोन्यूक्लिएज एंजाइम जैसे अगले पेज पर ऊपर आपको मैं दिखाता हूं। देखिए एक्सोन्यूक्लिएज एंजाइम, यह एंजाइम डीएनए के सिरे से न्यूक्लियोटाइड को काटता है। एंडोन्यूक्लिएज, यह एंजाइम डीएनए के डीएनए को बीच में से विशिष्ट स्थलों से काटता है। एक्सो सिरे से काटेगा, ध्यान रखेंगे, एंडोन्यूक्लिएज बीच में से विशिष्ट स्थलों से काटता है। अधिकतर एंडोन्यूक्लियर डीएनए अणुओं को विशिष्ट क्षारक क्रम वाले स्थलों के अंदर या इन स्थलों के ठीक बाहर दोनों श्रृंखलाओं को काटते हैं। इन स्थलों को अभिज्ञान स्थल बोलते हैं। प्रत्येक प्रतिबंधन एंडोन्यूक्लिएज एंजाइम डीएनए में विशिष्ट पैलिंड्रोमिक न्यूक्लियोटाइड अनुक्रम को पहचानता है। जैसे इक्वार फर्स्ट प्रतिबंधन एंजाइम है, ये क्षारक अनुक्रम है जी ए ए टी टी सी को पहचान कर जी व ए के बीच में से काटता है। जो इक्वार फर्स्ट है यह ऐसा किया कोली से पृथक किया गया था, प्रतिबंधन एंजाइम है। यानी पैलिंड्रोमिक, पैलिंड्रोम क्या है? देखिए पैलिंड्रोम यह वर्णों या अक्षरों का ऐसा समूह है जिससे बना शब्द आगे या पीछे से पढ़ने पर समान शब्द बनता है। जैसे मलयालम, मलयालम को आगे पीछे से पढ़े तो समान शब्द बनेगा। जैसे कनक है, तकत है, वो कैसा शब्द है? पैलिंड्रोम। यहाँ हम बात करते हैं पैलिंड्रोमिक डीएनए की। तो पैलिंड्रोमिक डीएनए क्या है आप बता सकते हैं।
कि यहाँ डीएनए पैलिंड्रोम से तात्पर्य यह है कि डीएनए के दोनों सूत्रों के क्षारक युग्मों क्षारक युग्मों का ऐसा अनुक्रम जिसे पढ़ने का अभिविन्यास समान रखा जाए। जैसे आप देख रहे हैं पाँच डैश से तीन डैश और तीन डैश से पाँच डैश, जी ए ए टी टी सी और इधर जी ए टी टी सी, यानी एक प्रकार से पढ़ने का अभिविन्यास क्या है, समान है। तो इस प्रकार का डीएनए क्या होता है, पैलिंड्रोमिक डीएनए। तो अगले पेज के ऊपर चलते हैं। पहले मैं इन लाइनों को इरेज कर देता हूँ। यहाँ प्रतिबंधन एंजाइम की क्रियाविधि को दर्शाया गया है। वांछित डीएनए, ये वाहक डीएनए है। आप देख पा रहे हैं कि वांछित डीएनए वाहक डीएनए है। तो इक्वार फर्स्ट वांछित डीएनए के दोनों सूत्रों को जी व ए क्षारकों के बीच में से काटता है। जैसे ये एक प्रतिबंधन एंजाइम को दर्शा रहा है और कहाँ से काटा जा रहा है, जी व ए के बीच में से। इधर भी ये प्रतिबंध एंजाइम को दर्शा रहा है और ये कहाँ से काट रहा है, जी व ए के बीच में से। इधर दोनों साइड में दोनों सूत्रों पर आप देख रहे हैं किधर से काटा जा रहा है, जी व ए के बीच में से। जैसे काटने के बाद ये वाला पार्ट ये अलग हो जाएगा, इधर से ये पार्ट अलग हो जाएगा। तो ये कटने के बाद ये कंडीशन हो गई, ये वाला खाली हो गया, ये कट चुका है, अर्थात ये कैसा सिरा बन जाएगा, चिपचिपा, और ये भी कैसा बन जाएगा, चिपचिपा। यानी इक्वार फर्स्ट वांछित डीएनए के दोनों सूत्रों को जीव एक क्षारकों के बीच में से काटता है। इसी प्रकार से इक्वार फर्स्ट वाहक डीएनए को जीव एक क्षारकों के बीच में से काटता है। दोनों को एक ही प्रतिबंध एंजाइम के द्वारा काटा जाता है, जिससे इनके चिपचिपे सिरे समान प्राप्त हों। उसके बाद में वांछित डीएनए व वाहक डीएनए के चिपचिपे सिरे एक दूसरे से जुड़ जाते हैं और जुड़ने पर क्या बनता है, पुनर्योगज डीएनए। अतः हम कह सकते हैं कि आनुवंशिक अभियांत्रिकी में वाहक डीएनए, ये वाहक डीएनए है, वांछित डीएनए या विदेशी डीएनए को एक ही प्रतिबंध एंजाइम द्वारा काटा जाता है। उसके बाद में वाहक व विदेशी डीएनए के समान चिपचिपे सिरे जुड़कर पुनर्योगज डीएनए, रिकॉम्बिनेंट डीएनए या संकर डीएनए का क्या करते हैं, निर्माण करते हैं। तो ये है प्रतिबंध एंजाइम की क्रियाविधि। प्रश्न भी पूछे गए हैं कि आणविक कैंचियाँ या रासायनिक चाकू के नाम से किसे जाना जाता है, तो आपका आंसर होगा प्रतिबंध एंजाइम, रेस्ट्रिक्शन एंजाइम। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।